Hi guys, welcome to mister introdent YouTube channel. आज हम लोग Jeremy Bentham का पॉलिटिकल थॉट करेंगे। ये पार्ट टू वीडियो है, इसका पार्ट वन वीडियो हम लोग ने चैनल पे ऑलरेडी अपलोड कर दिया है। उसमें हमने प्रिंसिपल ऑफ यूटिलिटी और इनका जो भी लाइफ एंड टाइम है और कुछ थ्योरीज इनकी फेलिसिफिक कैलकुलस जैसा हमने सब कुछ टॉपिक वहाँ पर डिस्कस किया हुआ है। आज की वीडियो में हम लोग प्लेजर एंड पेन थ्योरी को डिस्कस करेंगे, इनका जो ग्रेटेस्ट हैप्पीनेस का प्रिंसिपल है उसे ये डिस्कस करेंगे। और क्योंकि ये लॉयर थे तो इन्होंने काफ़ी ज़्यादा जो एग्जिस्टिंग लॉज थे ब्रिटिश इश के उस टाइम पर, तो उसे काफ़ी ज़्यादा इन्होंने क्रिटिसाइज़ किया और कई सारे नए नए रिफॉर्म्स भी लेकर आए हैं ये, तो हम लोग उन्हें भी डिस्कस करेंगे आज की वीडियो में। सो, सबसे पहले हम लोग इनकी प्लेजर वर्सेस पेन थ्योरी देखेंगे। ये जब हमने इनका कंसेप्ट ऑफ यूटिलिटी पढ़ा था तब भी हमने पढ़ा था कि हमारा जो भी एक्शन होता है या आ, आ, कोई भी अगर हम लोग पॉलिसी गवर्नमेंट जो बनाती है तो वो किस चीज़ पे डिपेंड करनी चाहिए कि ज़्यादा से ज़्यादा हमें हैप्पीनेस मिले, ज़्यादा से ज़्यादा हमें प्लेजर गेन हो और कम से कम हमें ये पेन हो या फिर हम पेन को अवॉइड कर सकें। ह्यूमन कैसा है, एक सोशल बीइंग है जो कि क्या चाहता है, हमेशा अवॉइडेंस ऑफ पेन चाहता है और और गेनिंग ऑफ प्लेजर चाहता है। तो यहाँ पर प्लेजर वर्सेस पेन थ्योरी में भी यही है, ये is the mainspring of all human activities. ठीक, एक सारे जो भी ह्यूमन एक्शन है वो किस बात पे डिपेंड करता है कि उससे आपको प्लेजर मिलने वाला है या पेन मिलने वाला है। ह्यूमन कैसा आ, क्या सोचता है कि जो भी चीज़ों से उसे पेन मिल रहा है वो उसे ज़्यादा से ज़्यादा अवॉइड कर सके एंड जिन भी चीज़ों से उसे प्लेजर या हैप्पीनेस मिल रहा है वो उसे ज़्यादा से ज़्यादा कंडक्ट कर सके। ठीक, according to Bentham an act is right if it produces happiness, surplus of pleasure over pain. यानी कोई भी काम तब सही होगा बेंथम के अकॉर्डिंगली ये जब क्या हो कि उससे आपको हैप्पीनेस मिल रही हो। हैप्पीनेस यानी कि प्लेजर जो है वो सरप्लस है देन पेन। ठीक, पेन आपको नहीं हो रहा है या पेन आपको कम हो रहा है और प्लेजर जो मिल रहा है वो ज़्यादा है, तो फिर वो काम सही होगा। ठीक, और वो काम गलत कब होगा, and wrong if it provides unhappiness. अगर आपको उस काम को करने से अनहैप्पीनेस मिल रही है तो ये स, आ, तो वो काम कैसा होगा, गलत होगा, यानी surplus of pain over pleasure is not right. ठीक, it means that the moral worth of an act is to be measured by its usefulness in promoting pleasure and not by its inherent quality. ठीक, एक्चुअल में जो काम आप कर रहे हो वो उसकी जो इनहेरेंट क्वालिटी है कि वो किस टाइप का है मोरालिटी के बेसिस पे या जो भी पुराने दूसरे फिलोसफर्स जज करते थे उस बेसिस पे यूटिलिटेरियंस नहीं जज करते। वो किस चीज़ में ये जज करते हैं कि एक्चुअल जो एंड आपका है, ठीक, जो भी आपको उस काम करने से जो भी एंड आएगा, ठीक, वो आपको हैप्पीनेस दे रहा है या फिर आपको पेन दे रहा है, यही चीज़ उसकी मोरल वर्थ को डिसाइड करेगी। There are generally four sources of pleasure and pain which are distinguishable from each other. चार तरीके के हम लोग ने सोर्सेज देखे, सोर्सेज और इन्हें सैंक्शंस भी कहते हैं। ठीक, एक पहला क्या होता है, फिजिकल होता है, दूसरा होता है मोरल, फिर तीसरा रिलीजियस और चौथा पॉलिटिकल। फिजिकल आपको पता है जो भी नेचर से या फिर आ, फिज़िकल चीज़ों से अगर आपको किसी तरीके का पेन या प्लेजर मिल रहा है, ठीक, मटेरियलिस्टिक चीज़ों से अगर मिल रहा है तो वो फिज़िकल में आ जाएगा। मॉरल यानी आपको कोई चीज़ इज़ एथिकल या मोरली आपको कोई चीज़ पेन या प्लेजर दे रही है तो वो हो जाएगा। कुछ जो भी रिलीजन आपका या फिर रिलीजियस इंस्टीट्यूशंस जो है वो आपको अलग अलग तरीके से पेन या प्लेजर दे सकता है, ठीक। और पॉलिटिकल तो सिचुएशन सब जगह होती ही है, पॉलिटिकल सिचुएशन से भी हो सकता है आपको पेन या प्लेजर आप उसको महसूस करें, ठीक। तो ये पेन एंड pleasure theory ही में सबसे इम्पोर्टेंट क्या है, सोर्सेज ऑफ जो भी पेन और प्लेजर है वो चार तरीके के हैं, physical, moral, religious and political. An important part of Bentham's theory of pleasure and pain consists of calculation or what may be called measurement. Measurement हम लोग ने पहले ही देखा था, philosophic calculus नाम का एक मेथड दिया है इन्होंने, ये पार्ट वन वीडियो में हमने जिसे कवर किया था, जिसमें सात एलिमेंट्स वो देते हैं जिसकी मदद से हम लोग क्या कैलकुलेट कर सकते हैं कि हमें किसी भी एक्शन को करने के बाद हमें इसमें पेन ज़्यादा मिल रहा है या फिर फिर हमें इससे प्लेजर ज़्यादा मिलेगा। If pain and pleasure can not be measure it would not be an easy task for individual to take decision और अराइव एट कंक्लूजन। ठीक, ये ये भी कहते हैं कि अगर पेन और प्लेजर को हम लोग मेज़र ही ना कर पाए तो फिर हम लोग आखिर अगर जैसे आपको पता होगा कि यार इस काम को करने से मेरे को ज़्यादा प्लेजर मिल रहा है तो मैं उसी काम को करना बेटर मानूंगा या उसी काम को करना चूज़ करूँगा। ठीक, एक आ, और अगर आपको पता होगा कि आपको किसी काम से पे, पेन ज़्यादा होगा या अनहैप्पीनेस ज़्यादा मिलेगी तो आप उस काम को अवॉइड करने की कोशिश करोगी। ठीक, तो अगर ये चीज़ आप कैलकुलेट ही ना कर पाओ तो फिर तो आप आ, आपको नहीं पता चलेगा कि कैसे करना है, तो आप किसी भी तरीके की डिसीज़न को नहीं कर सकते हो कि यार मुझे ये काम करना है कि नहीं। तो इसलिए इसका कैलकुलेशन जो है ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है। ठीक, कैलकुलेशन का मेथड हम लोग ने प्रीवियस वीडियो में डिस्कस कर लिया है। The diffusion of pleasure and avoidance of pain are only ends which are more listed and legislator should always have in view. Legislator को भी हमेशा अपने दिमाग में, यानी जो भी गवर्नमेंट पॉलिसीज़ बना रही है या गवर्नमेंट की पॉलिसीज़ जो भी मेन एग्जीक्यूटर होता है उसको भी हमेशा यही चीज़ एट दी एंड उसे क्या अपने दिमाग में रखना चाहिए कि एंड मीन्स क्या होना चाहिए, प्लेजर ऑफ पीपल, ठीक, या फिर हैप्पीनेस ऑफ द पीपल या फिर वेलफेयर ऑफ द सोसाइटी. इस एंड को हमेशा अपने दिमाग में रख करके ही उसको क्या ज़्यादा से ज़्यादा पॉलिसीज़ फ्रेम करनी चाहिए। ठीक, तो ये था प्लेजर एंड पेन थ्योरी। अब हम लोग इनका एक और काफ़ी इंपॉर्टेंट जो प्रिंसिपल है that is the principle of greatest happiness, इसको हम लोग करेंगे। ठीक, जिसमें एक काफ़ी इंपॉर्टेंट कोट है, इसको आप लोग अपने आंसर्स में बहुत अच्छे से कोट कर सकते हैं, दैट की the object of legislation of state is to promote and secure the greatest happiness of greatest number. ठीक, greatest happiness of greatest number, ये टर्म बहुत इंपॉर्टेंट है। इसके इसका सेंस क्या है कि ज़्यादा से ज़्यादा लोगों की ज़्यादा से ज़्यादा खुशी, ठीक, यानी ज़्यादा लोग भी खुश होने चाहिए और ज़्यादा से ज़्यादा उनका जो हैप्पीनेस का लेवल है वो भी बहुत ज़्यादा होना चाहिए, ठीक। तो ये बेसिकली आपका Greatest happiness principle का मेन जो मोटो है वो यही है, ठीक। According to Bentham state is evidently fictitious, ठीक, यानी स्टेट कोई अपने आप से बनी हुई क्वांटिटी, सॉरी अपने आप से बनी हुई कोई एंटिटी नहीं है, ठीक। ये क्या है कि आपका कोई ना कोई तो स्टेट चलाता ही है, कुछ रूलर्स होंगे, कुछ कुछ पॉलिसी मेकर्स होंगे, लेजिस्लेटर्स होंगे, तो यानी कि ये डिपेंड करता है लोगों के ही ऊपर, ठीक। तो लोग अपने हिसाब से क्या जो भी प्लेजरफुल जो भी एंड हो उस तरीके से स्टेट को चलाना चाहिए, ठीक। जो भी लेजिस्लेटर्स होते हैं उन्हें हमेशा अपने माइंड में क्या रखना चाहिए कि उनको प्लेजर मिले जो भी वो पॉलिसीज़ बना रहे हैं। The greatest happiness principle means that the real significance of a law or an institution must be judged in the terms of what it does to specific individuals. हम लोग ने पहले ही डिस्कस किया कि यूटिलिटेरियंस जो थे ये ज़्यादा से ज़्यादा इंडिविजुअलिस्टिक इन टोन है, ये कम्युनिटी एज अ होल को लेके नहीं चलते हैं, बल्कि ये इंडिविजुअल की हैप्पीनेस, इंडिविजुअल का सेटिस्फैक्शन, इंडिविजुअल का प्लेजर और ज़्यादा इंपॉर्टेंट मानते हैं, ठीक। तो ये क्या कहते हैं कि Greatest happiness principle का क्या सेंस है कि किसी भी लॉ का इम्पोर्टेंस या सिग्निफिकेंस तभी हो सकता है जब वो क्या किसी एक पर्टिकुलर इंडिविजुअल से रिलेट करता हो, ठीक, किसी एक पर्टिकुलर इंडिविजुअल के लिए वो अच्छा होता हो, ठीक। The worth of law and government must be in their effects upon the lives of actual men and women, ठीक। कहने का क्या सेंस है कि किसी भी लॉ या गवर्नमेंट, कोई भी लॉ या गवर्नमेंट तभी वर्दी कहलाएगा या तभी वो अच्छा कर रहा होगा जब वो जो एक्चुअल मैन और वुमेन है, जो एक्चुअल इंडिविजुअल्स है किसी भी स्टेट के, उनकी लाइफ्स में कुछ अच्छा एक इम्पैक्ट डाल रहा हो, ठीक, उनको प्लेजर फील करवा रहा हो या फिर उन्हें सेटिस्फाइड रख रहा हो, ठीक। For him quantity of pleasure is important, ठीक। ये लोग जो हैं ये क्वालिटी ऑफ प्लेजर को नहीं आ, मानते थे बेंथम। वो क्या कहते हैं कि आ, एक उन्होंने काफ़ी अच्छा एग्जाम्पल भी दिया है, that is pushpin is as good as poetry. हो सकता है पुष्पिन इन एक टाइप का गेम है, तो फिर किसी के लिए हो सकता है कोई गेम खेलना आ, उतना ही प्लेजरफुल हो सकता है या उतना ही उसको प्लेजर दे सकता है जितना किसी और के लिए ये आपका पोएट्री करना, ठीक। तो ये क्या है, क्वांटिफाइबल चीज़ है, ठीक, क्वालिटेटिव नहीं। क्वालिटेटिव अगर हम लोग होता तो क्या आ, कभी भी कोई गेम का खेलना और कोई भी पोएट्री पढ़ना, ये क्वालिटी वाइज तो बिल्कुल दो डिफरेंट टास्क है, मगर इनसे मिलने वाला जो यूटिलिटी है उसको अगर हम लोग क्वांटिटी में नापें तो हो सकता है कि ये सिमिलर हो, ठीक। किसी को वो सेम अमाउंट ऑफ सेटिस्फैक्शन किसी गेम खेलने से मिल सकता है, किसी को पढ़ाई करने से मिल सकता है, किसी को किसी और चीज़ से मिल सकता है। तो इन्होंने क्या बताया, यूटिलिटी को एक मेजरेबल बताया है, इसको क्वांटिफाइबल बताया है, ठीक।
तो ये था हमारा principle of greatest happiness. Last अब हम लोग करेंगे इनका theory of law and his reforms. क्योंकि ये लॉयर थे बट ये लॉ में उतना ज़्यादा इंटरेस्टेड तो नहीं थे, मगर जस्ट बिकॉज वो इस प्रोफेशन में थे तो उन्हें ये जो भी एग्जिस्टिंग लॉज एंड नॉर्म्स थे या जो भी जस्टिस का पैटर्न था ब्रिटिश का, तो उससे इन्हें काफ़ी ज़्यादा प्रॉब्लम्स थी ये, जिसको इन्होंने सीवियरली क्रिटिसाइज़ भी किया और उसके बाद में अपने कुछ रिफॉर्म्स भी दिए। ठीक, since Bentham was a man of jurisprudence and had special attachment to it, it is quite natural that की legislation will receive added significance in his political writings. ये हमने डिस्कस किया ही है। The theory of law is its consequence. ठीक, अब हम लोग इनकी theory of law थोड़ा सा देखेंगे। Individual's obligation to the law is to be determined by its capacity to satisfy the utility. ठीक, कौन किस लॉ को कितना ज़्यादा ओबीडिएंटली मानेगा, किस तरीके से उसे ये कंसीडर करेगा, ये किस बात पर डिपेंड करता है कि ये वो किस तरीके से उन लोगों की यूटिलिटी को सेटिस्फाई कर पाए। कौन? Law. So the law is to be enacted in such a way as to fulfill the basic demand. Naturally, the person who takes the leading part in enactment of a law must know the requirement of people. यहाँ पर लेजिस्लेटर की बात की जा रही है। In Bentham society, the legislator had a very crucial part to play. Bentham rejected the social contract theory of government as nonsense. ठीक, इन्होंने क्या है, जितने भी सोशल कॉन्ट्रैक्चुअलिस्ट थे अभी तक के, रूसो, लॉक और हॉब्स या जो भी और भी सोशल कॉन्ट्रैक्चुअलिस्ट थे, इनकी थ्योरी को बिल्कुल ही इन्होंने क्या डिस्कार्ड कर दिया और इसे नॉनसेंस भी बताया है। ये क्या बिलीव करते थे कि लोग लोग जो है वो गवर्नमेंट का जो भी बात मान रही है, ओबीडियंस जो है वो इस वजह से नहीं है क्योंकि उन्होंने कोई सोशल कॉन्ट्रैक्ट किया या फिर वो किसी कॉन्ट्रैक्ट से बाउंड है, नहीं, बल्कि वो क्या ओबीडियंस का जो रीज़न मानते थे वो क्या थे कि the probable mischief of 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 not obeying या फिर of resistance is greater than the probable mischief of obedience. ठीक, यानी अगर आप लोग लॉ की बात मान लेते हैं या फिर आप लोग अगर गवर्नमेंट की बात मानते हैं तो वो क्या होगा कि उससे आपको उसका कम दुष्परिणाम आपको मिलेगा रैदर देन अगर आप उसको रेजिस्ट करते हैं या फिर अगर, क्योंकि कहीं ना कहीं जो लॉज भी बने होते हैं तो वो कहीं ना कहीं तो आपके वेलफेयर के लिए बने होते हैं या सोसाइटी में एक तरीके का पीस स्टैब्लिश। कुछ लॉज काफ़ी ज़्यादा इनजस्ट इन अनजस्ट होते हैं, बट स्टिल जो ज़्यादातर लॉज होते हैं वो किस लिए बनते हैं, ताकि सोसाइटी में एक तरीके का पीस रहे, सारी चीज़ें ये अच्छी रहे। तो इसीलिए अगर आप लोग लॉज ही नहीं मानेंगे तो उससे आपको काफ़ी ज़्यादा प्रॉब्लम हो सकती है। ठीक, तो उस तो ये इनका रीज़न था कि किस वजह से जो लॉज है उसको मैन ओबे करता है। नेक्स्ट हम लोग इनके रिफॉर्म्स देखेंगे थोड़ा सा। He said there is no right which when the abolition of it is advantageous to society should not be abolished. इनका क्या कहना है कि ऐसे कोई भी हक नहीं है। यहाँ पर क्या है बेसिकली जो नेचुरल राइट्स है उसे भी इन्होंने क्या किया है, डिस्कार्ड किया है। नेचुरल राइट्स को भी ये नहीं मानते। इन्होंने क्या कहा कि ऐसा कोई भी राइट नहीं है जो कि सोसाइटी, अगर उसको हटाने से सोसाइटी का भला हो रहा हो तो उसे किसी भी तरीके से हटाना चाहिए।
यानी कि जो भी चीज़ सोसाइटी के लिए एडवांटेजेस है उसे हमें किसी भी हाल में करना ही चाहिए। He criticise existing laws and method of executing them. ठीक, जो भी उस टाइम पर एग्जिस्टिंग लॉज थे उन्हें बहुत ज़्यादा से ज़्यादा इन्होंने क्रिटिसाइज़ किया और, और जो भी इनका एग्जीक्यूट करने का भी तरीका था उसमें भी काफ़ी ज़्यादा अनजस्ट तरीके से किए जाते थे, तो उसे भी इन्होंने काफ़ी ज़्यादा क्रिटिसाइज़ किया। Most of the law reform since Bentham's days can be traced to his influence, यानी उस टाइम से जो भी लॉ के रिफॉर्म्स हुए हैं उसमें कहीं ना कहीं बेंथम का इन्फ्लुएंस रहा ही है। जस्टिस इनफैक्ट पहले क्या होता था इंग्लैंड में कि जस्टिस जो था वो जो भी अमीर या इलीट क्लास के लोग थे वो जस्टिस को पाते नहीं थे बल्कि ख़रीद लेते थे। ठीक, जो ज़्यादा से ज़्यादा जस्टिस के लिए पैसा देगा वो ज़्यादा से ज़्यादा उसे जस्टिस मिलता था, यानी गरीबों के साथ तो अनजस्ट होता ही था। ठीक, तो ये सारी चीज़ें बेंथम को बिल्कुल नहीं पसंद थी, तो बेंथम इसके काफ़ी ज़्यादा खिलाफ थे। Bentham, Bentham also condemn delay and denial of justice on part of जजेस। तो इन्होंने जजेस को भी काफ़ी ज़्यादा क्रिटिसाइज़ किया कि किस तरीके से ये जस्टिस को ये लोग डिले करते हैं, किस तरीके से ये जजेस का डिनायल जो रहता है वो भी इन्होंने काफ़ी ज़्यादा क्रिटिसाइज़ किया। एंड में ये क्या कहते हैं, law he insisted was not a mystic mandate of reason और nature but simply the command of the authority to which the members of community render habitual obedience. ये कोई नेचुरल चीज़ नहीं है या फिर कोई रीज़न की वजह से कोई मैंडेटरी चीज़ नहीं है, बल्कि ये क्या है कि ये जनरली आपका जिससे हैबिचुअल ओबीडियंस होता है, यानी कि फॉर एग्जांपल आपकी गवर्नमेंट, तो उससे उसका जो भी सिंपल एक कमांड होता है, ठीक, वही क्या होता है, लॉ होता है। ठीक, जो भी आप जिसको भी ओबीडियंस आप जिसका भी कर रहे हो, जिसकी आप बात मानते हो, उसका जो भी कमांड होता है वही क्या बन जाता है, लॉ बन जाता है। Law therefore was simply an expression of the will of an of one accustomed to receive obedience. ठीक, तो जो भी, अ, ओबीडियंस लेने वाला होता है, यानी हम और आप जैसे जो भी नॉर्मल जो भी सिटीजन्स है उनके लिए क्या है, एक तरीके का एक कमांड है। ठीक, so this was all about theory of law, his reforms. आज हम लोग ने ग्रेटेस्ट प्रिंसिपल और पेन वर्सेस प्लेजर थ्योरी को कंप्लीट कर लिया है। So thank you for watching this video. And अगर आपको इसके हैंड रिटन नोट्स चाहिए तो आप लोग मेरा telegram channel ज्वाइन कर सकते हैं या फिर ऑनलाइन नोट्स के लिए आप लोग मेरा ब्लॉग भी देख सकते हैं। Thank you.